हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस डिज़ाइन के बारे में। फ्रेंड्स हम आपसे डिस्कस करेंगे ये हमारा जो डिज़ाइन है ये हमारा सिक्स रूम का हमारा डिज़ाइन है, मीन्स कि छः कमरों का ये हमारा घर है। गांव के हिसाब से हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है और जो हमारे पास इसका जो कंस्ट्रक्शन एरिया है वो हमारे पास बत्तीस फुट बाई बावन फुट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है, मीन्स कि thirty two feet by fifty two feet में ये हमारा डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। ये हमारे पास इसके साइड का व्यू रहेगा, साइड में कुछ इस तरीके से डिज़ाइन रहेगा। ये हमारा कुछ इस तरीके से ये हमारा डिज़ाइन है जो कि हमारे पास है गांव की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये हमारा डिज़ाइन है और गांव के हिसाब से ही हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तो इस वीडियो में हम आपको इसका पूरा थ्री डी मॉडल के बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास इसका थ्री डी मॉडल है। हम आपको इसका नक्शा के बारे में बताएंगे, हमारे पास इसका नक्शा भी रहेगा, ये हमारे पास इसका नक्शा है। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास जो डिज़ाइन है, आप जो डिज़ाइन देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसका ये जो फ्रंट है, फ्रंट हमारे पास है थर्टी टू फीट का है और गहराई की बात करें तो हमारे पास है फिफ्टी टू फीट की हमारे पास गहराई है। तो हमारे पास है बत्तीस फीट बाई बावन फीट का ये हमारा डिज़ाइन है। और इसमें जो हमारा डिज़ाइन किया हुआ है ये फ्रेंड्स हमारे पास एक बहुत ही लो बजट का हमारा डिज़ाइन है, बहुत ही कम बजट में हमारा डिज़ाइन रहेगा। और इसमें हमारी जो फिनिशिंग है पूरा ही पेंट फिनिश में ये हमारा घर रहेगा, पूरा ही पेंट फिनिश में हमने इसको तैयार किया हुआ है। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से हमारा डिज़ाइन है, बत्तीस फुट बाई बावन फीट का हमारा डिज़ाइन है, जो कि इसका ये मेन कंस्ट्रक्शन एरिया है। बाकी जो प्लॉट का साइज़ है, प्लॉट थोड़ा बड़े साइज़ का है, लेकिन उसके अंदर हमने यहाँ पर ये बत्तीस फुट बाई बावन फीट में इसको डिज़ाइन दिया हुआ है, जो कि सिक्स रूम का ये हमारा घर रहेगा। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो एंट्री होगी फ्रेंड्स वो हमारी इस बरामदे में होगी। यहाँ पर हमारा ये बरामदे का हमारा डिज़ाइन रहेगा, यहाँ पर हमारा बरामदा होगा, या फिर आप इस बरामदे को अपना सिटिंग वगैरह भी बोल सकते हैं। ये हमारे पास अपना सिटिंग एरिया रहेगा। बरामदे से ही घर के अंदर जाने के लिए हमने यहाँ पर ये मेन डोर दिया हुआ है, ये हमारा मेन डोर होगा। इसी मेन डोर से हम अपने घर के अंदर एंटर करेंगे। तो ये हमारे पास अपना मेन एंट्रेंस डोर है। तो इस डोर से आप देखेंगे कि जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक हॉल टाइप का मिलेगा। ये हमारे पास एक पूरा लंबा पैसेज टाइप का हॉल टाइप से रहेगा। और फ्रंट में हमारे पास यहाँ पर ये जो बरामदा है, बरामदे से ही हमने फ्रंट में एक ड्राइंग रूम का डिजाइन किया हुआ है, मीन्स कि गेस्ट रूम का हमने इसमें डिजाइन किया हुआ है। और इसमें हमारे पास यहाँ से एक डोर रहेगा, तो इसी डोर से हम अपने इस गेस्ट रूम में एंटर कर सकते हैं। ये हमारे पास अपना गेस्ट रूम का हमारा डिजाइन है। गेस्ट रूम में हमें यहाँ पर ये बड़े साइज की दो विंडो मिलेंगी, तो दोनों विंडोज से हमारा इस रूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो यहाँ पर हमारे पास अपना ये गेस्ट रूम का हमारा डिजाइन रहेगा, यहाँ पर हमारा गेस्ट रूम होगा।
गेस्ट रूम के लिए हमने अटैच किया हुआ है टॉयलेट के साथ में। यहाँ पर हमारे पास अटैच टॉयलेट होगा, ये हमारा अटैच टॉयलेट है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये हमारे पास अपना अटैच टॉयलेट प्लस बाथरूम का हमारा डिजाइन है। मीन्स कि अपना कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह इस टॉयलेट बाथरूम को यूज कर सकता है। यहाँ पर हमारे पास ये टॉयलेट बाथरूम का ये हमारे पास डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर रहेगा अपना कॉमन टॉयलेट और कॉमन बाथरूम का डिजाइन। ये हमारे पास अपना कॉमन बाथरूम रहेगा, यहाँ पर हमारा कॉमन टॉयलेट रहेगा। मीन्स कि ये जो हमारा टॉयलेट और बाथरूम रहेंगे इनके लिए फैमिली का कोई भी मेंबर इन्हें यूज कर सकता है, या फिर अपना कोई भी नॉर्मल गेस्ट आता है जो घर के अंदर आ सकता है तो वो भी इसको यूज कर सकता है। तो यहाँ पर हमारे पास ये कॉमन टॉयलेट और कॉमन बाथरूम का हमारे पास यहाँ पर डिजाइन रहेगा। फ्रंट में हमारे पास यहाँ पर एक बेडरूम का डिजाइन रहेगा, जिसमें हमारे पास इस रूम में भी हमें दो विंडो मिलेंगी बड़े साइज की, तो दोनों विंडो से हमारा इस बेडरूम का भी वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना एक बेडरूम का हमारा डिजाइन रहेगा। यहाँ पर हमारे पास ये बेडरूम रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना सेकंड बेडरूम का डिजाइन, या फिर आप इसे बोल सकते हैं थर्ड रूम का डिजाइन। और इस रूम में भी हमें यहाँ पर एक बड़े साइज का विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से हमारा इस रूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना थर्ड रूम का या फिर सेकंड बेडरूम का हमारे पास यहाँ पे डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना फोर्थ रूम का डिजाइन, या फिर आप इसे बोलेंगे थर्ड बेडरूम का डिजाइन। ये हमारे पास अपना फोर्थ रूम है और इस रूम के अंदर भी हमें यहाँ पर एक बड़े साइज का विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से हमारा इस रूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास अपना फोर्थ रूम का हमारा डिजाइन है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलेगा अपना डाइनिंग एरिया और स्टेयरकेस का एरिया। ये हमारे पास अपना डाइनिंग एरिया रहेगा। यहाँ पे हम अपना कोई भी डाइनिंग वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हैं। और ये हमारे पास रहेगा अपना स्टेयरकेस का एरिया। यहाँ से हम अपने फर्स्ट फ्लोर के लिए अप करेंगे। ये हमारे पास अपना स्टेयरकेस का हमारा डिजाइन रहेगा, जिसके अंदर हमें यहाँ पर एक विंडो भी मिलेगा। तो इस विंडो से ही हमारे पूरा जो डाइनिंग हॉल है इस पूरे का वेंटिलेशन हमारा इसी विंडो के थ्रू होता रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना फिफ्थ रूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारे पास एक पांचवा रूम रहेगा, मीन्स कि आप इसे बोलेंगे कि हमारा फोर्थ बेडरूम का हमारा डिजाइन रहेगा, जिसके अंदर हमें यहाँ पर भी दो विंडो मिलेंगी। तो दोनों विंडो से हमारा इस रूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। और ये हमारे पास एक बड़े साइज का ये हमारा बेडरूम रहेगा। यहाँ पर मिलेगा फ्रेंड्स हमारे पास किचन का डिजाइन। ये हमारे पास अपना किचन रहेगा, जिसमें हमें यहाँ पर भी एक विंडो मिलेगा। तो इस विंडो से हमारा इस किचन का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना किचन का हमारा डिजाइन रहेगा। यहाँ पर हमारे पास एक किचन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना सिक्स रूम का डिजाइन, या फिर आप इसे बोल सकते हैं फिफ्थ बेडरूम का डिजाइन। तो ये हमारे पास छठवां रूम रहेगा, जिसके अंदर हमें दो विंडो मिलेंगी। तो दोनों विंडो से हमारा इस बेडरूम का भी बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये हमारे पास इसमें हमारे पास टोटल हमारे पास इसमें छः रूम हैं, जिसमें हमारे पांच बेडरूम हैं। चार हमारे पास इसके लेफ्ट साइड में रहेंगे, एक हमारे पास यहाँ पर इस कॉर्नर में रहेगा और एक हमारे पास यहाँ पर रहेगा। तो टोटल हमारे पास इसमें छः रूम का ये हमारा घर है, जो कि विलेज के अकॉर्डिंग इसको डिजाइन दिया हुआ है और बहुत ही अच्छा ये हमारे पास लो बजट का हमारा मॉडल है। एलिवेशन की बात करें तो एक बहुत ही अच्छा एक सुंदर सा हमारा एलिवेशन है, एकदम लो बजट का। तो ये हमारे पास इसका एलिवेशन डिजाइन है। एलिवेशन डिजाइन फ्रेंड्स आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अब हम चलते हैं फ्रेंड्स इसके मैप की तरफ, नक्शे की तरफ।
ये फ्रेंड हमारे पास का नक्शा रहेगा, मैप रहेगा। तो हमारे पास ये thirty two feet by fifty two feet का इसका ये मेन कंस्ट्रक्शन एरिया है, मीन्स की मेन कवर्ड एरिया है। इसमें आप देखेंगे हमारे घर की सबसे पहले जो एंट्री है वो हमारे बरामदे में है। यहाँ पर हमारा बरामदा है eight feet six inch by thirteen feet nine inch का। ये हमारे पास अपना बरामदे का डिजाइन है। फ्रंट में हमें यहाँ पर एक बेडरूम मिल रहा है जो कि ten feet eight inch by twelve feet का। ये हमारे पास बेडरूम है, यहाँ पर हमारा बेडरूम का डिजाइन है। और एक हमें यहाँ पर मिलेगा अपना ड्राइंग रूम का डिजाइन। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम रहेगा जो कि ten feet eight inch by twelve feet का। ये भी हमारे पास अपना एक ड्राइंग रूम का हमारा डिजाइन रहेगा। ये फ्रेंड हमारे पास अपना बेडरूम का डिजाइन रहेगा। यहाँ पर हमारा बेडरूम होगा जो कि हमारे पास है twelve feet by ten feet eight inch का। ये हमारे पास अपना एक बेडरूम है और बेडरूम के फ्रंट में हमें यहाँ पर मिलेंगे अपना कॉमन टॉयलेट और कॉमन बाथरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा कॉमन टॉयलेट रहेगा जो कि four feet eight inch by four feet का। ये हमारे पास अपना कॉमन टॉयलेट रहेगा। यहाँ पर हमें कॉमन बाथरूम मिलेगा जो कि four feet by seven feet two inch का। यहाँ पर हमारे पास बाथरूम का हमारा डिजाइन रहेगा। ये हमारे पास रहेगा अपना अटैच टॉयलेट जो कि हमारे पास ड्राइंग रूम से हमारा अटैच रहेगा। और ये जो हमारा टॉयलेट होगा nine feet by four feet six inch का, ये हमारे पास अपना एक अटैच टॉयलेट का हमारा डिजाइन रहेगा। यहाँ पर हमारे पास ये अटैच टॉयलेट होगा। ये फ्रेंड हमारे पास रहेगा अपना स्टेयरकेस का डिजाइन। ये हमारा स्टेयरकेस रहेगा जो कि हमारे पास ये आप देखेंगे eleven feet nine inch wide का ये हमारे पास अपना स्टेयरकेस है। और यहाँ पर हमारे पास पूरी डाइनिंग लॉबी रहेगी जो कि हमारे पास है nineteen feet six inch wide की हमारे पास यहाँ पे डाइनिंग लॉबी है। और यहाँ पर हम अपना मंदिर वगैरह का प्रोविजन भी कर सकते हैं। ये हमें मास्टर बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet eight inch by thirteen feet eight inch का ये हमारे पास अपना मास्टर बेडरूम है फ्रेंड्स। यहाँ पर हमें किचन मिलेगा जो कि eight feet five inch by nine feet का ये हमारे पास अपना किचन रहेगा। और यहाँ पर भी हमें एक मास्टर बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet eight inch by thirteen feet eight inch का। यहाँ पर भी हमारे पास एक मास्टर बेडरूम हमारे यहाँ रहेगा, या फिर आप इसे बोल सकते हैं सिर्फ एक बेडरूम हमारे यहाँ रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें एक बेडरूम मिलेगा जो कि ten feet eight inch by eleven feet nine inch का, ये भी हमारे पास एक बेडरूम रहेगा। तो ये हमारे पास मैप रहेगा, नक्शा रहेगा जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, जो कि हमारे पास है सिक्स रूम का एक लो बजट का ये हमारा डिजाइन है, मैप है। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो मैप है, मैप आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।